आप मेरे स्पीशी स्क्रीन पर एक सर्फस देख रहे हैं जिसका 3D व्यूव और प्लान व्यूव मैंने सेट किया हुआ है यहां पर एक ड्राव हुई है और इस पर कुछ मैंने सेंपल लाइन क्रियेट किया हुए है जो कि इस सर्फस के एए एरिया के मताबक किया आप जिसका ऐंटरर्वल रहा है इसका इंटर्र है इसका एंटर्वल आपका data किश बहो सकता इंटर्वल उससी के हिसाब से आपने सेंपल लाइन क्रियेट करनी है आदकी video में जो है मैं in points के जो है वो station offset जो है works port करके दिखाऊंगा आप लोगों को इसके लिए मेरे पास एक application है मैं उसी का use करूँगा और बहुत असानी से हम अपने इस data को data ये OGL का data submit करने के लिए हम इसको बहुत easily जो है वो prepare कर लेंगे तो इस app को load करने के लिए मैं net load की command देता हूँ यहां पर मैं net load की जैसे मैंने enter किया है तो यहां पर यह में app है मैं इसको open करता हूँ इसके जो short command है आपने चार दफा क्यों प्रेस करना है तो यह open हो जाएगी जैसे open होगी तो आपके ड्राइंग में अगर एक से ज्यादा alignment है तो जिस पे आपने sample line ट्रा किया है और जहां पर आपका OGL ड्रा है आपने उस alignment को select करना है जैसे आप लोग select करेंगे तो यहां प elevation टीक है तो मैं इसको simple यहां से save की command देता हूं और यहां पर जो है मैं इसको just overwrite करता हूं yes और इसको मैं close कर देता हूं टीक है तो अभी मैं जो है अपने folder को browse करता हूं यह file अभी हमने create की है ओके मैं इसको open करता हूं open with excel फाइल हमारी open हो रही है यहां पर यह file open हो गई है data text to column next और यहां पर मैंजस्ट इसको यह वाला format जो है semicolon और comma जो है इसको मैं select करता हूं next और finish कर देता हूं तो यहां पर आप आप लोग देख सकते हैं हमारा station वाइस जो भी data था वो पूरा साट हो गया है आप लोग देख सकते हैं ठीक है यहां पर जो है यह आगया data पहले station का उसके accept कर लिया है अभी हम जस्टिस की heading देंगे और इसको यह data हमारा submission के लिए ready है अमीदा यह वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा thanks for watching अल्ला आफिस